फिर चिरकुटिया आगे जाता है, बोलता है,
काफी गर्मी है, ये तालाब काफी सुंदर लग रहा है, क्यों ना इसमें ही हाथ पैर धो लेता हूँ। उम्मीद है पानी साफ होगा और स्मेल भी नहीं आ रही होगी।
पर जैसे ही चिरकुटिया पानी के झरने की तरफ जाता है, उल्टी सी करने लगता है और बोलता है,
छी छी छी, कितनी भयानक गंदी स्मेल आ रही है। पानी से लगता है शहर का नाला यही से जाता है।
तभी पास एक औरत खड़ी थी और चिरकुटिया को देखकर हंसने लगी। चिरकुटिया बोला,
ज्यादा दांत नहीं निकालो औरत, नहीं तो तेरे दाढ़ी और मूछें निकाल दूंगा।
ये सब कहकर चिरकुटिया वहां से निकल गया, पर उस औरत की दाढ़ी और मूंछें निकल आती है और वो जोर जोर से रोने लगती है। फिर चिरकुटिया और आगे जाता है, बोलता है,
अरे इस तालाब में भी गंदा पानी था, सोचा था हाथ पैर धोने से गर्मी शांत हो जाएगी, पर वो तो हुई नहीं और जो थोड़ा सुबेरे खाया था वो भी निकल गया। अब तो गर्मी के साथ साथ भूख भी लगने लगी है।
तभी चिरकुटिया आइसक्रीम वाले को देखता है और काफी खुश होकर बोलता है, अरे वाह, अब मुझे ठंडा होने से कोई नहीं रोक सकता। वो दुकान में जाता है और आइसक्रीम जैसे ही खाता है, बोलता है, छी छी छी, कितनी गंदी आइसक्रीम है, नाले के पानी से बनाई है क्या आइसक्रीम वाले तुमने? आइसक्रीम वाला बोलता है, नहीं नहीं बाबू, आज ही सुबेरे ताज़ी बना के लाया हूँ। चिरकुटिया बड़बड़ करता हुआ निकल गया, पर आइसक्रीम वाले की पूरी आइसक्रीम से सच में अब गंदी स्मेल आने लगी थी। तभी आइसक्रीम वाला भी तेज तेज रोने लगा, बोला, हे भगवान, अब आज मेरा गुजारा कैसे होगा? फिर से चिरकुटिया आगे जाता है और एक पेड़ के पास बैठ जाता है और बोलता है,
आज तो लगता है भाग्य में ना पानी है और ना ही खाना।
फिर ऐसे ही सो जाता है। एक आइसक्रीम वाला उसकी बातों को सुनता है, बोलता है,
बाबू मेरी एक भी आइसक्रीम नहीं बिकी, आओ तुम और मैं दोनों आइसक्रीम खाते हैं।
चिरकुटिया उसकी बातों को सुनकर उसके पास खुशी खुशी जाता है। फिर दोनों आइसक्रीम खाते हैं, पर चिरकुटिया उसकी आइसक्रीम जैसे ही खाता है, बहुत खुश होकर बोलता है,
भाई आज तो मजा ही आ गया, इससे बढ़िया आइसक्रीम मैंने कभी नहीं खाई। भगवान तेरा भला करे और तेरी दुकान भीड़ से भर जाए।
ऐसा कहकर चिरकुटिया उड़ जाता है और उस आइसक्रीम वाले का तो मानो एकदम से भाग्य पलट गया। उसकी आइसक्रीम की दुकान में अचानक से भीड़ बढ़ गई।
फिर से चिरकुटिया काफी खुश होकर अपनी मौसी के घर वापस चला जाता है और जैसे ही देखता है मौसी मेंढक बनी हुई है, पूछता,
अरे मौसी, तुमको मेंढक किसने बना दिया?
मौसी बोलती, अरे मूर्ख चिरकुटिया, बोला था ना मैंने तुझे कि आज तू जो कुछ भी बोलेगा तो सच हो जाएगा। चिरकुटिया भूत बोला,
अरे मौसी, मुझे लगा कि तुम मजाक में कह रही हो।
tuniachi बोली, तू छुप कर और जाके बाजू की नदी से पानी लाके थोड़ा सा मुझ पर छिड़क। फिर चिरकुटिया पानी नदी से लाता है और थोड़ा tuniachi के ऊपर छिड़क देता है तो टोनी वापस मेंढक से चिड़िया बन जाती है। फिर tuniachi चिरकुटिया से पूछती है, और किस किस के साथ क्या क्या किया तूने? तो चिरकुटिया ने बताया कि सबसे पहले तो एक आदमी ठंडे पानी से नहा रहा था, वो पानी बर्बाद कर रहा था तो उसका पानी गर्म करवा दिया। फिर वो लड़की जो मुझ पर हंस रही थी उसकी दाढ़ी मुझे आ गई शायद। फिर आइसक्रीम वाले की आइसक्रीम से काफी स्मेल आ रही थी तो टोनी बोली, जाओ और एक एक करके सबके ऊपर पानी के छींटे मारो। चिरकुटिया पहले उस आदमी के पास जाता है, उसके जलते शरीर के ऊपर जैसे पानी के छींटे मारता है, वो आदमी पहले की तरह स्वस्थ हो जाता है। फिर नदी के पानी के ऊपर और उस लड़की के ऊपर छींटे मारता, वो भी नॉर्मल हो जाते। फिर आइसक्रीम वाले की आइसक्रीम के ऊपर छींटे मारता तो उसकी स्मेल दूर चली जाती है। सब कुछ ठीक करने के बाद चिरकुटिया टोनी मौसी को भी सॉरी बोलता है और वापस अपने पेड़ पर चला जाता है और झूला झूलने लगता है और हमेशा की तरह सो जाता है। तो बच्चों, आशा करती हूँ आप सबको मेरी ये कहानी भी अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए।